हलो दोस्तों MRSE Technician में फिर से एक नए वीडियो के साथ आपका दोस्त अद्दलालम आज का जो हमारा वीडियो है इस वीडियो में हम लोग वाई एस टेनर के बारे में जानने वाले हैं जैसा कि आप लोगों को सामने यहां पर दिख रहा है यह जो है हमारा वाई एस टेनर है है यह जो आप दो चीज देख रहे हैं यह हमारा भ chuck है ठीक है यह जो है वाई एस टेनर हो गया या फिल्व हो गया यह डिफरेंट डिफरेंट साइस में आपको देखने के मिलेंगे तो यह हमारा जो वाई एक्सिणर कहां पर लगाये जाता है किंश्टल क्या जाता इसके बारे में हम लोग जानेंगे और यह हमारा ब्लोकेज हो जाता है तो क्या क्या हमको प्रावलम्स देखने को मिलेंगे उसके बारे में हम आप लोगों को फुल एक्स्प्लेंट करेंगे तो सबसे पहरे हम आपको पताते चलें कि जब हमको इसका सर्विस करना होता है तो यह हमारा कहीं भी लगाए जहां पर वाइशनेर रहेगा ना उसका पीछे में और उसका आगे में दोनों जगह आपको भल्ब मिल जाएंगे मतलब इसका रास्ता जो है दोनों साइट से ब्लॉक हो जाएगा बाद में जो आप ये देख रहे हैं ये वाला ये जो है आट्जेस्टबल के जरी हम लोग इसको खोल देते हैं आप लोक से था ऍसके अन्दर आपको एक जाली देखने को मिलेगा इसका ये हमारा देखे यह जारी देखने को मिलेगा तो यह काम क्या करता है यह कहीं भी एचू या एपसीू का जो इनलेट लाइन होता है चिल्ड वाटर सफ्लाई जो होता है जो एचू के अंदर पानी हम लोग भेज रहे हैं या एपसीू के अंदर तो उसका सफ्लाई जाली रोकने काम करता है और हमारा एचू का क्वाइल के अंदर जो है फ्रेस वाटर जो है उसके अंदर भेजता है तो क्या होता है कि बहुत टैम तक सालों साल तक लगे रहने से क्या होता है कि यह जो है पूरा जाली जो है इसका ब्लोक हो जाता है तो ब्लोक होने का बात क्या होता है कि जो हमारा HU का cooling capacity जो actual होता है वो हमें नहीं मिल पाता है तो बहुत time जो है बहुत सारे technicians लोगों को HU मालूम नहीं होता है और इस तरह काम problem phase किये हैं कि इसके मापलों को बताना चाह रहे हैं कि इसके चलते भी हमारा cooling efficiency कम हो जाता है HU का यह FCU का क्यों आप example के तौर मान लो अगर एक कहीं पे आप पानी दे रहे हो किसी एक pipe के जरी अगर वो आधा block हो जाता है तो जो जितना requirement जरूरत है आगे पानी जाने का उतना नहीं जाएगा तो उसी हिसाब से अगर हमारा यह जो एस्टेनर है अगर फुल ब्लोकेज हो जाता है चलते चलते ब्लोकेज हो जाता है तो उसके बाद क्या होएगा कि जितना पानी आगे एचू को सफ़ाई जाना चाहिए उतना पानी नहीं जाएगा और फिर उस बीच में क्या होगा कि आपका जो है एचू जो है प्रोफरमन्स जो है उसका cooling capacity जो है कम हो जाएगा तो जब हम लोग इसको वाइस्टेनर को निकाल करके फुल इसको वाटर स लगते हम लोग वास कर सकते हैं दूसरा कोई यह नहीं है कि जादा इसको प्रोशिजर रही है तो वाटर से इसको हम जो है निकाल करके वाश करके अ फिर इसको यहाँ पर लगाएंगे और उसके बाद जो है इसको फुल टाइट कर देंगे किलिकैऺंश नहों नहीं तो पा हमारा 3x4 का यह इस्टेनर है साइज में यह भाल भी साइज का वह पाइंप में लगा होगा यह यह चुका आपको बड़ा साइज देखने को मिलेंगे या कुलिंग टाउर का यह चिल्ड वाटर पॉंप है कंडेंसर पॉंप है सभी पॉंप जहां पर भी वाटर सफ्लाई का जो रहेगा ना वहां पर आपको यह चीज देखने को मिलेगा थीकि यह लगा हुए रखते हैं तो आई होप उम्मीद करता हूं कि कुछ चीज समस्वें आया होगा सीखने को मिला यह नए चीज तो अगर आप लोगों को हमारे वीडियो को लाइक आउज सेयर करें और हमार के टॉपिक लाते रहते हैं चलें फिर आप अपना ख्याल रखें फिर मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में किसी दूसरे टॉपिक के साथ